नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS और मैं हूं आपके साथ मिली चौबे। देश की राजधानी दिल्ली में बीते कई दिनों से सियासी घमासान मचा हुआ है और इसी सियासी घमासान के बीच खबर ये आ रही है कि दिल्ली की सत्ताधारी पार्टी यानी कि आम आदमी पार्टी का उनके कई विधायकों से संपर्क नहीं हो पा रहा है, जिसके चलते आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर पर विधायक दल की बैठक हुई।
दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के यहाँ विधायकों की बैठक तो हुई, लेकिन अभी भी दिल्ली के सियासी गलियारों में हलचल खत्म नहीं हुई है। शराब नीति घोटाले से लेकर मनीष सिसोदिया के यहाँ छापेमारी से शुरू हुआ विवाद अब विधायकों की खरीद फरोख्त के आरोपों तक पहुंच गया है। बता दें कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाया था। आपने दावा किया था कि बीजेपी केजरीवाल सरकार को गिराने की साजिश रच रही है। इसके लिए बीजेपी ने आम आदमी पार्टी के 4 विधायकों को 20 से 25 करोड़ रुपए का ऑफर दिया है। आइए आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं आम आदमी पार्टी ने सिसोदिया के यहाँ सीबीआई की छापेमारी को लेकर बीजेपी पर क्या क्या आरोप लगाए हैं। न्यूयॉर्क टाइम में आर्टिकल छपने का बदला, बीजेपी एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। मनीष सिसोदिया को बीजेपी ने संदेश भिजवाया। आपके विधायकों को खरीदने की कोशिश, आपके विधायकों को 5 करोड़ का ऑफर। आइए आपको बताते हैं कि आम आदमी पार्टी के वो 4 विधायक कौन हैं जिनको लेकर दावा किया जा रहा है कि बीजेपी ने इन्हें भी फोन कर प्रलोभन दिया था। सोमनाथ भारती दिल्ली नवादा सीट से विधायक हैं। आइए अब ये जान लेते हैं कि आम आदमी पार्टी के विधायक सोमनाथ भारती का खुद विवादों से कितना नाता रहा है। 9 महिलाओं ने शिकायत दर्ज कराई। गैरकानूनी तरीके से घर में घुसने का आरोप, महिलाओं से बुरा बर्ताव करने का आरोप, पत्नी लिपिका मित्रा ने लगाया आरोप। दिल्ली महिला आयोग में शिकायत दर्ज। साल 2011 में भी उत्पीड़न का केस दर्ज, बाद में वापस ले लिया गया था केस। कोर्ट से आपसी सहमति से सुलझाने की अनुमति। बैंक घोटाले से जुड़ा मामला, आरोपी के वकील थे सोमनाथ भारती, कानून मंत्री थे सोमनाथ भारती। जजों की बैठक बुलाने का निर्देश, कानून सचिव ने निर्देश मानने से किया इनकार। जजों की बैठक बुलाने का अधिकार नहीं, कानून सचिव को लगाई थी सोमनाथ भारती ने फटकार। सोमनाथ के खिलाफ केस दर्ज। जेसीबी के जरिए एम्स की दीवार को नुकसान पहुंचाने का आरोप, सोमनाथ भारती पर भीड़ को उकसाने का आरोप। सोमनाथ भारती के बाद बात करते हैं कुलदीप कुमार की। कुलदीप कुमार दिल्ली कोंडली से विधायक हैं।
कुलदीप कुमार का भी विवादों से चोली दामन का साथ रहा है। आइए जानते हैं। कुलदीप कुमार के खिलाफ केस दर्ज, बिना अनुमति के तिरंगा यात्रा निकालने का आरोप, दिल्ली पुलिस ने लिया था आड़े हाथों। कुलदीप कुमार के खिलाफ हुए 2 केस दर्ज। ये थे आम आदमी पार्टी के विधायक कुलदीप कुमार। अब आपको बताते हैं आम आदमी पार्टी के तीसरे विधायक संजीव झा के बारे में, जिन्होंने दावा किया कि बीजेपी उन्हें अपने साथ लेना चाहती है। संजीव झा दिल्ली संतनगर बुराड़ी से विधायक हैं। आप समर्थकों के साथ थाने का किया घेराव, कार्यकर्ताओं और पुलिस के बीच हुई झड़प। ये थे दिल्ली सरकार के बुराड़ी से विधायक संजीव झा। इसके बाद हम आपको बताते हैं बीजेपी की तरफ से ऑफर का दावा कर रहे आम आदमी पार्टी के चौथे विधायक अजय दत्त के बारे में, जो कि दिल्ली अंबेडकर नगर से आम आदमी पार्टी के विधायक हैं। अजय दत्त दिल्ली अंबेडकर नगर से विधायक हैं। सदन में अपने कपड़े फाड़े। इनकी करतूत से लोकतंत्र को शर्मसार होना पड़ा। स्पीकर ने अजय दत्त के आचरण को गलत बताया। तो ये थे आम आदमी पार्टी के वो विधायक जिनका नाम लेकर आप सांसद संजय सिंह ने आरोप लगाया कि बीजेपी के लोग हमारे विधायकों से मिलने आते हैं और धमकी देते हैं कि मनीष सिसोदिया की तरह फर्जी मुकदमे लगा देंगे, इसलिए विधायकों को तोड़ने के लिए 20 और 25 करोड़ का लालच दिया जा रहा है और बीजेपी पार्टी में जोड़ने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल संजय सिंह ने बीजेपी पर तमाम आरोप तो लगा दिए, लेकिन एक बात तो साफ है, जिन विधायकों का नाम लेकर ये आरोप लगाए गए उनका इतिहास भी कोई साफ पाक नहीं रहा है। किसी के ऊपर महिला उत्पीड़न का आरोप है तो किसी के ऊपर न जाने कितने केस दर्ज हैं। अब ऐसे में किसकी बात को सच माना जाए, ये एक बड़ा सवाल है। Bureau report, TNP news.